Hello students, welcome to my channel. अब हम चैप्टर नंबर accounting equation के क्वेश्चन नंबर 4 पे पहुंच गए हैं। अभी तक हम क्वेश्चन नंबर 3 पूरे कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में आपको नई चीज़ मिलेगी, आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, अपनी अपनी बुक्स में जाके रीड कर। Prepare accounting equation from the following. तीन इक्वेशन दी हुई हैं आपको टोटल। नंबर 1 इक्वेशन में बोल रहा है started business with cash rupees 1 lakh and goods 20,000, sold goods worth rupees 10,000 for cash rupees 12,000। Number 3 दी है purchase furniture on credit for rupees 30,000। Number 1 ने आपको बोला है, देखो लास्ट जो 3 क्वेश्चंस थे हमारे उसमें आपको सिर्फ अभी तक यही बोला था कि बिजनेस स्टार्ट हुआ है कैश लगाकर। अब इस इक्वेशन में आपने जो ओनर है आपका उसने बिजनेस स्टार्ट किया है कैश 1 लाख रुपीज़ लगाकर और गुड्स 20,000। तो अब आपके यहाँ पे दो चीज़ें लगाकर बिजनेस स्टार्ट हुआ है। जो जो भी आपने बिजनेस में लगाया उसके पहले कॉलम बना लो। बिजनेस कैसे स्टार्ट हुआ, कैश लगाया और स्टॉक लगाया, इन दो चीज़ों से इसने बिजनेस स्टार्ट किया है। कैश कितना लगाया, 1 लाख, और स्टॉक कितना लगाया, 20,000। देखो टोटल उसने कितना लगा दिया, 1,20,000। कहीं बच्चे क्या करते हैं कि कैश लगाकर ही बिजनेस स्टार्ट किया तो बस कैश वाला अमाउंट ही कैपिटल में डाल देते हैं, नहीं, लेकिन आपका जब बिजनेस आप स्टार्ट करते हो जो जो भी चीज़ें आप लगाते हो आप उसका टोटल करोगे और उसका जो टोटल होगा वो आपकी क्या होगी, बिजनेस स्टार्टिंग की कैपिटल होगी। तो आपकी जो कैपिटल वाले कॉलम में टोटल आएगा 1,20,000 आएगा। ठीक है, वैसे भी हमारा accounting equation में इस साइड का एसेट साइड का जो टोटल होता है वो इस साइड के इक्वल होता है। तो इधर भी 120 हमारा टोटल हो गया और कैपिटल हमारी कितनी हो गई, 1,20,000। नेक्स्ट इक्वेशन, गुड्स सोल्ड। अब क्या हुआ, गुड्स बेच दिए हमने, गुड्स सेल करेंगे तो लास्ट क्वेश्चंस में भी मैंने आपको इक्वेशन में बता रखा है कि जब हम भी गुड्स सेल करेंगे तो हमेशा स्टॉक वाले कॉलम में जितने का कॉस्ट प्राइस होगा वो हमेशा माइनस हो जाएगा। Goods sold worth rupees 10,000, worth मतलब ली होंगी तो that means cost price, worth rupees 10,000 for cash 12,000, cash में मतलब इतने की आपने बेची है। अब कॉस्ट प्राइस कितना हुआ, 10,000, तो स्टॉक वाले कॉलम में आप क्या करोगे, 10,000 वाला माइनस कर दोगे क्योंकि ये हमारा कॉस्ट प्राइस हमारा हमेशा माइनस होता है। अब कैश में बेची है, बिजनेस में कैश कितना आया, 12,000 का, तो कैश वाले कॉलम में क्या करोगे, 12,000। तो अब देखो मैंने लास्ट में टाइम भी बताया था कि जब भी हम गुड्स सेल करेंगे तो हमारी मिनिमम कम से कम 3 जगह तो एंट्रीज होगी होगी 3। अब हमारी 1 और 2, 2 तो हो गई, ठीक है। अब थर्ड क्या होगा, जब भी आप सेल करोगे तो हमें प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा। कॉस्ट प्राइस कितना है, 10,000, आपने बेचा कितने में, 12,000, ज़्यादा में बेचा तो 2,000 का क्या हुआ, हमें प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट हमेशा कहाँ पे जाकर ऐड होगा, कैपिटल वाले कॉलम में। अब हमारी पहली दो इक्वेशंस हो गई, अब हमारी इन दोनों का टोटल करके हमारी क्या बन जाएगी, न्यू इक्वेशन बन जाएगी। न्यू इक्वेशन क्या आएगी, इनका आप टोटल कर दोगे। कैश पहले वन लाख था, ट्वेल्व थाउजेंड आ गया, one lakh twelve thousand. Stock पहले ट्वेंटी था, टेन चला गया। बिजनेस में हमारा कितना स्टॉक अभी पड़ा है, टेन थाउजेंड का। लाइबिलिटी अभी हमारी कहीं पर भी नहीं है, बाहर हमने कुछ नहीं देना तो ज़ीरो चल रही है। कैपिटल वन लाख ट्वेंटी हमने स्टार्टिंग में लगाई थी, टू थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया, one lakh twenty two thousand की अभी हमारी कैपिटल रखी हुई है। लास्ट क्वेश्चन इस क्वेश्चन की, फर्नीचर परचेज ऑन क्रेडिट। हमने फर्नीचर परचेज किया है। देखो फर्नीचर हमारी क्या है, फिक्स एसेट है, तो फिक्स एसेट जब हम खरीदेंगे तो उसका अलग से कॉलम बनेगा। जब गुड्स परचेज करते हैं तो स्टॉक में डील होती है, जब एसेट परचेज करते हैं फिक्स एसेट तो उसका अलग से कॉलम बन जाता है। तो हमारा कॉलम आ जाएगा यहाँ पर फर्नीचर का, क्योंकि बिजनेस में क्या हो रहा है, फर्नीचर आ रहा है। यहाँ इसको आप सेपरेट कर दिया करो ताकि इसके साथ मिक्स ना हो। फर्नीचर क्या हो गया, पहले वाले में देखो कोई नहीं था तो जीरो जीरो। थर्ड नंबर में फर्नीचर परचेज किया थर्टी थाउजेंड में, तो हमारे बिजनेस में क्या आ गया, थर्टी थाउजेंड का फर्नीचर आ गया। अब देखो क्या किया इसने, क्रेडिट में परचेज किया। क्रेडिट मतलब उधार में। देखो क्रेडिटर वैसे कौन होते हैं, जिनसे हम गुड्स परचेज करते हैं उधार में, लेकिन अगर आपने एसेट भी परचेज करी है क्रेडिट में तो वो क्या हो जाएगा, क्रेडिटर फॉर फर्नीचर का कॉलम बन जाएगा। यहाँ पर लाइबिलिटी में आप कॉलम बना दोगे क्रेडिटर्स, क्या लिख दोगे यहाँ साइड में लिख दो, क्योंकि इसमें हमने इस वाली पूरे क्वेश्चन में हमने कहीं पे गुड्स क्रेडिट में नहीं खरीदी, तो आप यहाँ पर क्रेडिटर फॉर फर्नीचर लिख सकते हो क्योंकि हमने एसेट खरीदी है। तो थर्टी थाउजेंड की अब हमारी क्या हो गई, लाइबिलिटी हो गई। थर्टी थाउजेंड के अब हमने बाहर देने हैं। अब फिर से हमारी न्यू इक्वेशन जो हमारा टोटल बैलेंस भी आ जाएगा इस क्वेश्चन का, जो आप आंसर मैच कर सकते हो। देखो इसमें कैश में कोई डील नहीं थी तो हमारा कैश का टोटल वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड। इसमें स्टॉक में हमारा कुछ अभी लास्ट में नहीं हुआ, टेन थाउजेंड का भी स्टॉक पड़ा है। थर्टी थाउजेंड का आपका क्या आ गया, हमारा फर्नीचर पड़ा है, और बाहर अब हमने क्रेडिटर्स को थर्टी थाउजेंड पे करने हैं लाइबिलिटी में, ठीक है, ये थर्टी थाउजेंड हो गया। और लास्ट में हमारा कैपिटल का टोटल आ रहा है वन लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड। दोनों साइड्स का टोटल देखो one lakh twenty two plus thirty, इसको ऐड करोगे तो आपका जो भी आएगा वन लाख फिफ्टी टू, और इन सबको भी ऐड करोगे तो भी आपका वन लाख फिफ्टी टू। हमारा इसका मतलब इक्वेशन जो हमारी सारी करेक्ट बनी है, तो क्योंकि हमारा टोटल जो आ रहा है वो इक्वल आ रहा है। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव पे पहुंच गए हैं। आप अपनी अपनी बुक्स में से क्वेश्चन नंबर फाइव रीड करो।
नंबर वन पे बिजनेस स्टार्ट किया कैश लगाकर, तो हमारा एसेट में वही से वही कैश कॉलम, कैश आ गया बिजनेस में, हम क्या करेंगे फिफ्टी थाउजेंड इसमें प्लस कर देंगे। जब बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम, कैपिटल, तो कैपिटल में जाके प्लस हो जाएगा। Number two equation, purchase goods cash thirty thousand. आपने अब देखो यहाँ पर मेंशन किया है कि गुड्स परचेज किस में करी है, कैश में, तो क्या होगा, बिजनेस में स्टॉक आ जाएगा और कैश चला जाएगा। तो स्टॉक क्या होता है, एसेट होती है, तो इसलिए हम स्टॉक में क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो कितने की गुड्स आई, थर्टी थाउजेंड की। जो बिजनेस में आता है उसको हम क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं। जो बिजनेस में से जाता है उसे हम क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। स्टॉक आया तो हमने प्लस कर दिया, कैश चला गया तो इसे हम माइनस कर देंगे। हर इक्वेशन के बाद आप क्या करोगे, उसका टोटल करके न्यू इक्वेशन बनाओगे। यहाँ पे हम न्यू इक्वेशन करो, इसका टोटल कैश कितना था, फिफ्टी था, थर्टी चला गया, कितना बच गया, ट्वेंटी थाउजेंड। स्टॉक पहले तो नहीं था, अब आया इस इक्वेशन में, तो कितना बैलेंस है, थर्टी थाउजेंड का। और लाइबिलिटी अभी हमारी कुछ भी नहीं चल रही है, तो अभी तक हमारा हम यहाँ पे क्या कर देंगे, ज़ीरो। इस इक्वेशन में हमारा कैपिटल में भी कुछ नहीं हुआ, तो टोटल आ जाएगा कैपिटल का वही ऊपर वाला fifty thousand. Next equation, next equation क्या कह रहा है, परचेज गुड्स क्रेडिट। देखो फर्स्ट वाले में क्या था, गुड्स परचेज ही करी थी बट कैश में करी थी। अब इस इक्वेशन में उसने बोला है कि गुड्स परचेज कैसे करिए, क्रेडिट में। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब गुड्स परचेज क्रेडिट में होता है तो वो क्या होता है, क्रेडिटर बन जाते हैं, क्योंकि क्रेडिटर वो पर्सन होते हैं जिनसे हम गुड्स उधार में खरीदते हैं। तो अब क्रेडिटर क्या हो गई हमारी लाइबिलिटी। तो अब लाइबिलिटी में क्या करेंगे, हम क्रेडिटर का कॉलम बना लेंगे, यहाँ पे लिख देंगे क्रेडिटर्स। तो अब क्या हुआ, गुड्स परचेज करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, बिजनेस में से गुड्स आ जाएंगी तो प्लस कर देंगे, इसमें हम ऐड कर देंगे ट्वेंटी थाउजेंड। कैश तो कुछ गया भी नहीं और आया भी नहीं, तो ज़ीरो। अब लाइबिलिटी में क्या हो गया, क्रेडिटर हमारे बढ़ गए तो ट्वेंटी थाउजेंड, कैपिटल में भी कुछ नहीं। अब फिर से हमारी इक्वेशन कंप्लीट, फिर से हम टोटल करेंगे यहाँ पर। अब टोटल करो यहाँ पे, कैश कितना हो गया हमारा ट्वेंटी, स्टॉक कितना हो गया फिफ्टी, क्रेडिटर्स वही सेम क्योंकि इस इक्वेशन में हमारा चेंज हो गया था ट्वेंटी, और कैपिटल कितनी हो गई फिफ्टी। न्यू इक्वेशन हो गई हमारी ये। Next, sold goods costing ten thousand for twelve thousand.
अब क्या हुआ, सेल वाला आ गया। जब हम सेल करेंगे तो स्टॉक वाले कॉलम में से गुड्स चली जाएंगी। जब परचेज किया तो हमने प्लस किया, जब हम सेल करेंगे तो गुड्स को माइनस कर देंगे। जब हम गुड्स में से स्टॉक में से माइनस करेंगे, हमेशा क्या माइनस करते हैं, कॉस्ट प्राइस। क्या माइनस करेंगे, कॉस्ट प्राइस। यहाँ पे मेंशन है आपको कॉस्टिंग कितनी है, ten thousand, four rupees twelve thousand. यहाँ पे किसी का नाम नहीं दिया तो बारह हज़ार रुपये आपके पास क्या होंगे, बिजनेस में कैश आ जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, गुड्स क्या हुआ, टेन थाउजेंड की क्या हो गई बिजनेस में से चली गई, क्योंकि आप सेल कर रहे हो, और ट्वेल्व थाउजेंड का क्या हो गया, कैश आ गया। अब फिर से वही चीज़ कि आपका जब गुड्स सेल होंगी तो मिनिमम कम से कम तीन जगह आप प्लस माइनस करोगे, ठीक है। तो दो जगह तो हो गया हमारा, क्योंकि कॉस्ट चला गया, ठीक है, स्टॉक माइनस हो गया और कैश आ गया। तीसरी क्या चीज़ होती है कि आपको प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा। जब आप गुड्स सेल करोगे तो हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। देखो टेन थाउजेंड की चीज़ आपने कितने में सेल करी, ट्वेल्व थाउजेंड में, तो टू थाउजेंड का क्या हुआ आपको, प्रॉफिट हुआ। तो प्रॉफिट हो या लॉस हो तो कैपिटल में जाके एडजस्ट होता है। जब प्रॉफिट होता है तो प्लस होगा, लॉस होगा तो माइनस होगा। अब फिर से हमारी न्यू इक्वेशन बन जाएगी, इसका टोटल करेंगे हम न्यू इक्वेशन का। देखो न्यू इक्वेशन का टोटल करो, ट्वेंटी था, ट्वेल्व कैश आ गया, तो टोटल हमारा थर्टी टू हो गया, फिफ्टी था, टेन चला गया, फोर्टी थाउजेंड का अभी भी हमारा बिजनेस में स्टॉक पड़ा है, लाइबिलिटी में इस इक्वेशन में कोई चेंज नहीं था, तो ट्वेंटी थाउजेंड और fifty plus two, fifty two thousand आपकी कैपिटल हो गई। Fourth equation, bought furniture on credit rupees two thousand. अब आपने फर्नीचर खरीदा है, क्या खरीदा है, फर्नीचर, और कैसे खरीदा है, क्रेडिट में। तो फर्नीचर क्या हुआ, हमारी फिक्स एसेट हुई, तो हमारा फिक्स एसेट में से एक एसेट साइड में कॉलम बना देंगे हम फर्नीचर का, क्योंकि बिजनेस में क्या हुआ, फर्नीचर आ रहा है, जो चीज़ आ रही है बिजनेस में एसेट आ रही है तो प्लस करते जाएंगे, अगर जा रही है तो माइनस करते जाएंगे। फर्नीचर कितने का आया, टू थाउजेंड का, तो फर्नीचर कितने का आ गया, टू थाउजेंड। अब कैसे लिया हमने, क्रेडिट में लिया, क्रेडिट मतलब उधार में। जब हम उधार में लेते हैं तो क्रेडिटर में ऐड हो जाते हैं, तो क्रेडिटर कितने और बढ़ गए, पहले ट्वेंटी की हमने गुड्स ली थी, अब टू थाउजेंड के उसमें हम फर्नीचर का भी एक ऐड हो गया क्रेडिटर। अब हमने बाहर जो है लाइबिलिटी हो गई वो हमारी ट्वेंटी पहले टू और ट्वेंटी टू की हो गई। अब फिर से न्यू इक्वेशन, बाकी जिस कॉलम में हमारी कोई भी एंट्री नहीं हुई है वहाँ पे आप इस इक्वेशन में ज़ीरो ज़ीरो लगा दोगे, फिर से न्यू इक्वेशन बन जाएगी। कैश कितना रह गया हमारा, थर्टी टू, और स्टॉक कितना हुआ, वही सेम फोर्टी। फर्नीचर आ गया अब हमारा इस इक्वेशन में टू थाउजेंड का, लाइबिलिटी भी बढ़ गई ट्वेंटी टू। अभी कैपिटल पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ, सेम वही हमारी फिफ्टी टू चल रही है। Next, Paid cash creditor 15,000। अब आपने क्रेडिटर को पेमेंट कर दी, देखो अब क्रेडिटर को जब पेमेंट करेंगे तो क्या होगा, जब किसी को हम पेमेंट करते हैं, हमने जैसे क्रेडिटर्स को पेमेंट कितनी करनी है 22,000, अब हमने कितना पे किया 15,000 का, तो उतना 15,000 से उसका बैलेंस कम हो जाएगा। और क्या पे किया, कैश पे किया होगा तो कैश में से माइनस हो जाएगा। दो चीज़ें जा रही हैं, क्रेडिटर भी कम हो जाएगा और कैश भी कम हो जाएगा। बिजनेस में से जो चीज़ जाती है उसे हम माइनस कर देते हैं। 15,000 का कैश चला गया और 15,000 के ही आपके क्रेडिटर क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। जब हम माइनस करते हैं ना तो हम ब्रैकेट यूज़ करते हैं Accounts में, ठीक है। मैंने तो माइनस माइनस ही लगा दिया, लेकिन आप क्या करोगे, ब्रैकेट का साइन यूज़ करोगे। ब्रैकेट का मतलब होता है नेगेटिव, कि आप माइनस कर रहे हो। फिर से हमारी न्यू इक्वेशन देखो अब क्या बनेगी। 32 का पहले हमारे पास कैश था, 15 का चला गया, तो कितना बैलेंस रह गया 17,000 का, ठीक है। अब हमारा जो स्टॉक है इसमें कोई चेंज नहीं था, तो ऐसे ही 40,000 का। फर्नीचर में भी कोई चेंज नहीं है, तो सेम 2,000 का। क्रेडिटर्स देखो अब 22 के थे, 15 चला गया, अब कितना बैलेंस रह गया 7,000। अब हमारा अभी भी लाइबिलिटी बनी हुई है, कैपिटल में कोई चेंज नहीं था तो 52,000। Last equation salary पे, सेम सैलरी क्या होता है, अगर हम पे कर रहे हैं तो एक्सपेंसेस होता है, पे कर रहे हो तो क्या होगा, कैश चला जाएगा हमारे बिजनेस में से। सिंपल, जब हम किसी को पे कर रहे हैं तो कैश माइनस हो जाएगा, क्या पे करें, एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस हो इनकम हो, कैपिटल में से एडजस्ट होती है। तो क्या करोगे, सैलरी कैसे पे कर रहे हो, 1000 पे कर रहे हो, कैश चला जाएगा क्योंकि एक्सपेंसेस है इसलिए 1000 कैपिटल वाले कॉलम में एडजस्ट करोगे। लास्ट टोटल हमारा न्यू इक्वेशन का, जो कि हमारी बैलेंस शीट भी होती है, दोनों साइड्स का टोटल आपका क्या आना चाहिए, इक्वल आना चाहिए। कैश 17 था, 1000 चला गया तो कितना रह गया हमारा टोटल 16,000 का। और स्टॉक कितना पड़ा है हमारा लास्ट में 40,000। फर्नीचर कितना पड़ा है 2,000। क्रेडिटर्स कितने पड़े हैं 7,000। और 52 पहले कैपिटल थी, 1000 का एक्सपेंसेस पे कर दिया, 51,000 का आपका कैपिटल का बैलेंस पड़ा। ये हमारी लास्ट में क्या बन गई, फिर से ये हमारी न्यू इक्वेशन बन गई। अब देखो ये इक्वेशन का है, ये बैलेंस शीट भी होती है, दोनों साइड्स का टोटल चेक करके देख लिया करो। 16 प्लस 40 प्लस 2, इसका अगर आप टोटल करोगे तो भी 58 आएगा और इधर आप टोटल करोगे तो भी 58 आएगा। दोनों साइड्स का टोटल इक्वल है तो that means हमारा क्वेश्चन ठीक जा रहा है। Thank you for watching.